बाज पक्षी जिसे हम इगल या शाहीन भी कहते हैं जिस उम्र में बाकी परिंदों के बच्चे चिच्याना सीखते हैं उस उम्र में एक मादा बाज अपने चूजे को पंजे में दबोच कर सबसे उचा उर जाती है बाज अपने बच्चे को लेकर लगभग 12 किलोमीटर आसमान की तरफ ले जाती है जितने उपर अमूमन जहाज उड़ा करती हैं और वह दूरी तै करने में मादा बाज 7-9 मिनिट का समय लेती है और फिर मादा बाज उसे अपने पंजों से छोड़ देती है बाज एक बहुत ही शक्तिशाली पक्षी है जो अपने पंजों के सारे लगभग 6-8 किलो का वजन उठा कर उर सकता है मोर तोता एवं अन्य बुद्धिमान पक्षियों की सूची में बाज भी शामिल है मुख्य तोर पर मादा बाज दो अंडे देती है लेकिन ज्यादा तर मामले में उनमें से एक ही ताकतवर चूजा ताकतवर होता है और दूसरा कमजोर उसको वह मार देती है कई देशों में बाज को शुब माना जाता है यही कारण है कि इसका प्रतीक विभिन राश्च्य जंडे पर होता है आपको जानकर हैरान हो सकते है बाज आसमान में 210 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से उर सकता है विश्व एवं दुनिया भर में आज भी बाज की 40 से अधिक प्रजातियां उपलब्ध है एक बाज के शरीर का वजन लगभग 5 से 7 किलो तक होता है कुछ बाज अपने भोजन की तलाश में 100 किलोमीटर तक की उडान भर जाते है एक स्वस्थ बाज का जीवनकाल लगभग 70 वर्ष का होता है बाज का मुख्य भोजन चुहे, मेंधक, मचली आदी होता है हैरान कर देने वाली बात यह है कि जब अपनी उडान भरते हैं तो वहां आस्मान में बादलों से भी उपर चले जाते हैं इसलिए वो अधिकतर दिखाई नहीं पड़ते हैं बाज मासहारी पक्षी होता है जो अधिकतर मास खाना ही पसंद करते हैं बाज अपना घोसला जंगलों के पेड़ों पर या फिर खाली चटानों पर बनाते हैं आप जानकर हैरान हो सकते हैं बाज आकाश में 12,000 फीट से जाएदा उची उडान भर सकता है बाज के बच्चों को अपने नाखून पूरी तरह बढ़ाने में सालों लगते हैं चीते की चाल और बाज की नजर काहवत आपने सुनी होगी बाज की नजर सभी पक्षियों के मुकाबले सबसे अधिक होती है क्या आप जानते हैं बाज पानी में तैर भी सकते हैं बोचक जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी अगर आपको विडियो पसंद आया हो तो विडियो शेयर करें और कमेंट करके अपने फीडबैक जरूर दे और ऐसे विडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें झाल